जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh Foji. दोस्तों, crpf hcm से संबंध में इस सप्ताह के अंदर जितने भी कमेंट्स आए हैं उन कमेंट्स को लेके मैं ये वीडियो बना रहा हूं, क्योंकि पिछले सप्ताह के अंदर भी मैंने वीडियो बनाया था। पिछले सप्ताह के जितने भी कमेंट्स से आपके डाउट थे उन सभी डाउट्स को वीडियो के माध्यम से क्लियर कर दिया था। इस सप्ताह के अंदर भी आप सभी के जितने भी कमेंट्स आए हैं उन सभी कमेंट्स के ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर फोर्स से संबंधित सभी प्रकार की जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो दोस्तों, जो सबसे पहला कमेंट आया है वो है एस के स्टूडियो नाम से कोई भाई हैं, वो ये पूछते हैं कि सर crpf hcm को कोबरा यूनिट्स के अंदर चॉइस पोस्टिंग कैसे मिलती है। तो कोबरा यूनिट्स के अंदर होता क्या है कि जैसे crpf के अंदर दस बटालियंस कोबरा की हैं, इनके अंदर हर साल वैकेंसीज आती हैं। जैसे इस साल के अंदर सभी दस बटालियन से कितने जो hcm हैं उनका टाइम पूरा हो रहा है, यानी कि जो उनका एक टर्न होता है तीन साल का चार साल का, वो टर्न जब पूरा हो जाता है तो उनकी दूसरी जगह पोस्टिंग आती है। तो मान लो इस साल तीस hcm की पोस्टिंग जानी है, कोबरा से हटने हैं वो लोग, तो उनकी जगह पे तीस hcm की वैकेंसी निकलती है। तो उसमें क्या है, सभी यूनिट्स को एक मैसेज दिया जाता है कि भी तीस hcm की ज़रूरत है, तो जो जो अपना जो उसमें कोबरा यूनिट्स में जाना चाहते हैं वो अपना नाम दे देते हैं। वैसे मैक्सिमम क्या होता है, जो चॉइस जाना चाहते हैं नाम दे देते हैं, उनका सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन फिर भी अगर कुछ ज़्यादा हो जाते हैं तो फिर उनका पोस्टिंग के हिसाब से, उनकी सर्विस के हिसाब से पोस्टिंग की जाती है। और इससे संबंध में क्या ट्रेनिंग होती है, क्या प्रोसीजर, इससे संबंध में मैंने वीडियो बना रखा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन उसका लिंक मिल जाएगा, आप जाके उसमें देख सकते हैं। ये आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। अगला जो कमेंट है वो है लाइंग्स द लीजेंड नाम से कोई भाई साहब हैं, वो पूछते हैं कि सर crpf hcm में पहले फिजिकल होता है या टेस्ट होता है। तो भाई साहब, मैं आपको कमेंट में बताया था कि crpf hcm में पहले फिजिकल होता है। आप ये पूछ रहे कि सर आप कन्फर्म है, दूसरे यूट्यूबर बोल रहे कि पहले रिटन टेस्ट होता है। पहले फिजिकल होगा, ये कन्फर्म है। आपको सिलेक्शन प्रोसेस संबंध में जो वीडियो है मेरा उसमें देख लीजिए, उसमें मैंने जानकारी दे रखी है और ये हंड्रेड परसेंट सही है कि पहले आपका फिजिकल ही होगा। फिजिकल में आपका कोई दौड़ भाग नहीं होती, उसमें हाइट वेट चेस्ट नॉर्मल होता है और आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक होते हैं, उसके बाद आपका रिटन टेस्ट होता है। तो ये भाई साहब आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। और जो अगला कमेंट किया है वो है दीपेंद्र चटर्जी। ये भाई साहब पूछते हैं कि crpf hcm का जब हम फॉर्म अप्लाई करते हैं तो भर्ती के समय जो हम ग्रुप सेंटर अपना सेलेक्ट करते हैं, क्या हमारी पूरी प्रोसेस उसी ग्रुप सेंटर के अंदर होती है क्या? तो देखो, मैक्सिमम टाइम तो यही होता है कि जिस ग्रुप सेंटर में जो भर्ती चल रही है, आपको फिजिकल के लिए बुलाया, रिटन टेस्ट के लिए बुलाया, उसी के अंदर पूरी प्रक्रिया होती है। लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं होता है कि भाई उसी के अंदर हो। कभी कोई ऐसी सिचुएशंस आ जाएँ जैसे उस ग्रुप सेंटर के अंदर बंदे कम हैं, दूसरे अंदर कम है, तो उन दोनों को मिला के एक जगह बुला लिया जाता है। नहीं तो मैक्सिमम यही होता है कि जिस ग्रुप सेंटर में आप उन्हें फॉर्म अप्लाई किया है उसी ग्रुप सेंटर के अंदर आपको पूरी प्रोसेस होती है, चाहे उसमें फिजिकल, मेडिकल, रिटन टेस्ट सब उसी के अंदर आपके होते हैं। तो ये आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। अगला जो कमेंट किया है वो है नितिन राजपूत। ये भाई साहब पूछते हैं कि sir CRPF HCM cobra unit कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो वो पहले भी मैं बता दिया हूँ और कोबरा यूनिट ज्वाइन करने का पूरा प्रोसेस से संबंध में वीडियो बना रखा है, वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और crpf hcm से संबंध में जितने भी मेरे वीडियोज हैं वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरे वीडियोज मिल जाएंगे, आप जाके उनको देख सकते हैं, आपको लगभग पूरी जानकारी मिल जाएगी। और नहीं तो हर सप्ताह एक ये डाउट सेशन चलेगा आपका, ये दूसरा सेशन है, पिछला सेशन में मैंने पूरे वीडियो बना दिया था जो कमेंट्स थे, और आपको कोई भी डाउट हो तो आप फिर भी कमेंट कर सकते हैं। इससे जो अगला क्वेश्चन है वो क्या है, प्रदीप कुमार जी ये पूछते हैं कि sir crpf hcm commando course कैसे कर सकते हैं। तो crpf hcm commando course नहीं कर सकता है, उसको hcm को अपनी ड्यूटी ही करनी है, जो उसको मिनिस्ट्रियल जो बाबू की ड्यूटी है वही करनी है, चाहे वो कोबरा कमांडो यूनिट में चला जाए, चाहे वो एनएसजी कमांडो यूनिट में चला जाए, चाहे वो कहीं भी चला जाए, किसी भी जगह पे अगर वो पोस्टिंग जाएगा उसको ड्यूटी वही करनी है, चाहे वो crpf के अंदर है, चाहे वो कोबरा में है, चाहे वो रैपिड एक्शन फोर्स के अंदर है, चाहे वो एनडीआरएफ के अंदर है, कहीं भी अगर वो डेपुटेशन जाए, चाहे वो अपनी पोस्टिंग जाएगा, तो उसको यही काम करना है crpf hcm को। वो कमांडो बन के ये नहीं है कि भाई उसको जंगल के अंदर ड्यूटी कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, उसको सिर्फ अपनी ऑफिस से काम से ही मतलब है। अगला जो कमेंट किया है वो है संग्राम हवलदार जी। ये भाई साहब पूछते हैं कि सर crpf hcm की भर्ती एक साल में कितनी बार आती है। तो भाई साहब crpf hcm की भर्ती तो बहुत दिन से लोग वेट कर रहे हैं, साल में एक बार भी नहीं आती, तो एक साल में दो या तीन बार की तो हम सोच ही नहीं सकते। अगर कंटिन्यू भी अगर सीआरपी निकालेगी तो साल में एक ही बार से ज़्यादा भर्ती नहीं निकाल पाती। ये hcm की वैकेंसी एक साल में एक ही बार निकल पाएगी। अभी तो बहुत टाइम से नहीं आ रही है वैकेंसी, तो एक साल में दूसरी बार तो आने का आप सोच भी नहीं सकते। तो crpf hcm की अगर वैकेंसी आएगी भी तो साल में एक बार ही आएगी। अगला जो कमेंट किया है वो है एस डी के सरगम। ये भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल किया है। ये भाई साहब पूछते हैं कि सर crpf hcm जब ज्वाइन करता है तो ज्वाइनिंग के समय क्या पैसे देने पड़ते हैं क्या? भाई साहब ऐसा कुछ नहीं है, किसी के चक्कर में भगवान करे आपके अगर ज्वाइनिंग आ जाए, जब भर्ती अभी निकलने वाली है, तो ऐसा कुछ नहीं है। ज्वाइनिंग के समय किसी प्रकार का कोई पैसा नहीं लिया जाता है सीआरपी में, चाहे आप ट्रेड्समैन से भर्ती हो चाहे असिस्टेंट कमांडेंट से भर्ती हो, जब किसी भी रैंक पे भर्ती होते हैं तो भर्ती के समय किसी प्रकार का पैसा आपसे नहीं लिया जाता है। जब आप भर्ती हो जाते हैं तो जैसे मैस एडवांस वगैरह या छोटा मोटा आपके कुछ ड्रेस वगैरह के लिए वो चीज़ अलग हो जाती है, लेकिन ऐसा किसी प्रकार का पैसा आपसे नहीं लिया जाता कि आपको ज्वाइन करवाने के लिए आपसे पैसा लिया जाएगा। ये बिल्कुल आपको किसी ने अगर गाइड किया तो गलत किया है, बिल्कुल आपको ये कंफर्म होना चाहिए कि किसी प्रकार का पैसा आपसे ज्वाइन के समय नहीं लिया जाएगा। तो दोस्तों इस सप्ताह के जो मेन मेन कमेंट्स थे उस पर मैंने वीडियो में आपको पूरी जानकारी दे दी। अगर फिर भी आपका किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, अगले वीडियो में आपका कमेंट पे जानकारी दी जाएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करो जरूर करें। जय हिंद।